SELECTION Mind के वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे हमारे टेस्ट सीरीज की, हमारे पांचवें टेस्ट की। यह टेस्ट होगा मध्यप्रदेश विषय का। हमारे सभी टेस्टों की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहां से जाकर हमारे टेस्टों को लगा सकते हैं। अगर ये वीडियो आपके किसी जानने वाले के काम की है तो उसके साथ शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और वीडियो को लाइक करना भी ना भूलें। इससे हमें आगे वीडियो बनाने के लिए काफ़ी मोटिवेशन मिलता है। आज का पहला सवाल है, मध्यप्रदेश का राजकीय वृक्ष बरगद कब घोषित किया गया? इसके ऑप्शन हैं 1975, 1981, 1985, 2009। इसका सही उत्तर होगा 1981। मध्यप्रदेश का राजकीय फल आम, मध्यप्रदेश का राजकीय पशु बारहसिंघा जो कि ब्रेडरी प्रजाति का, मध्यप्रदेश का राजकीय नाट्य माच, मध्यप्रदेश सरकार का राजकीय मछली महाशीर जिसे 2011 में घोषित किया गया था, और मध्यप्रदेश सरकार ने 2013 में राजकीय खेल मलखंब को घोषित किया है। अगला सवाल हम देखते हैं, वैश्य टेकरी बौद्ध स्तूप कहाँ स्थित है? वैश्य टेकरी बौद्ध स्तूप कहाँ स्थित है? इसके ऑप्शन हैं रायसेन, उज्जैन, खरगोन, दमोह। इसका सही उत्तर होगा उज्जैन। सम्राट अशोक की पत्नी वैश्यपुत्री देवी उज्जैन में जिन बौद्ध स्तूपों को बनवाया था, उन स्तूप समूहों को वर्तमान में वैश्य टेकरी के नाम से जाना जाता है। मतलब सम्राट अशोक की पत्नी वैश्यपुत्री देवी ने उज्जैन में जिन स्तूपों को बनवाया वही आज कहलाते हैं वैश्य टेकरी स्तूप। अगला सवाल, मुंज सागर तालाब का निर्माणकर्ता कौन था? एक बार फिर सवाल पढ़ते हैं, मुंज सागर तालाब का निर्माणकर्ता कौन था? ऑप्शन सी द्वितीय, राजा भोज, उपेंद्र राज, वाक्पति मुंज। इसका सही उत्तर होगा वाक्पति मुंज, जिसे आप प्रश्न से भी समझ सकते हैं। प्रश्न में भी मुंज है और उत्तर में भी मुंज दिखाई दे रहा है। वाक्पति मुंज ने धार में अपने नाम से मुंज सागर नामक तालाब का निर्माण कराया। मृगनयनी उपन्यास के लेखक कौन हैं? मृगनयनी उपन्यास के लेखक कौन हैं? इसके ऑप्शन है राम कौशल वाजपेयी, वृंदावन लाल वर्मा, गणपति सिंह, देवनाथ चौहान।
इसका सही उत्तर होगा वृंदावन लाल वर्मा। मृगनयनी वृंदावन लाल वर्मा की प्रसिद्ध ऐतिहासिक रचना है। इसमें ग्वालियर राज्य के प्रतापी राजा मान सिंह तोमर तथा उनकी रानी गुजरी के बारे में कहानी है, उनकी प्रेम कहानी है। अगला सवाल, मध्य प्रदेश की प्रथम नगर पालिका कब गठित की गई? सवाल है, मध्य प्रदेश की प्रथम नगर पालिका का गठन कब किया गया? इसके ऑप्शन है 1867, 1907, 1865, 1916। इसका सही उत्तर होगा 1907। मध्य प्रदेश की प्रथम नगर पालिका जो कि थी दतिया में, इसका गठन किया गया 1907 में। अगला सवाल, नमामि देवी नर्मदे यात्रा का शुभारंभ कब किया गया? नमामि देवी नर्मदे यात्रा का शुभारंभ कब किया गया? इसके ऑप्शन हैं दिसंबर 2016, नवंबर 2016, दिसंबर 2017, नवंबर 2017। इसका सही उत्तर होगा दिसंबर 2016। नर्मदा नदी को प्रदूषण मुक्त बनाने के संकल्प के साथ नमामि देवी नर्मदे सेवा यात्रा शुरू की गई। यात्रा की शुरुआत नर्मदा उद्गम अमरकंटक से हुई, जहां मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के साथ गुजरात के मुख्यमंत्री विजय रूपाणी जी भी मौजूद थे। अगला सवाल है, मोहिनी सागर परियोजना किस नदी पर स्थित है? मोहिनी सागर परियोजना किस नदी पर स्थित है? इसके ऑप्शन है सिंध नदी, बेतवा नदी, टोंस नदी या चंबल नदी। इसका सही उत्तर होगा सिंध नदी और जिला शिवपुरी जिला। अगला सवाल है, शहीद अमृता देवी विश्नोई पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है? शहीद अमृता देवी विश्नोई पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है? इसके ऑप्शन हैं वन संरक्षण, आदिवासी कल्याण, महिला सशक्तिकरण, लोक कला। इसका सही उत्तर होगा वन संरक्षण से। अगला सवाल, भोपाल मेट्रो की कुल लंबाई कितनी है? भोपाल मेट्रो की कुल लंबाई कितनी है? इसके ऑप्शन है सत्ताईस दशमलव सैंतीस किलोमीटर, सत्ताईस दशमलव सतासी किलोमीटर, उनतीस दशमलव तीन सात किलोमीटर, उनतीस दशमलव आठ सात किलोमीटर। इसका सही उत्तर होगा सत्ताईस दशमलव आठ सात किलोमीटर। अगला सवाल, कसरावद स्तूप मध्य प्रदेश में किस जिले में स्थित है? कसरावद स्तूप कहाँ है? इसके ऑप्शन है खंडवा, नीमच, दतिया, खरगोन। इसका सही उत्तर होगा खरगोन में, कसरावद खरगोन में। अगला सवाल, शहजादा फिरोज शाह ने स्वयं को कहाँ का शहजादा घोषित किया? शहजादा फिरोज शाह ने स्वयं को कहाँ का शहजादा घोषित किया? इसका ऑप्शन है मंदसौर, नीमच, धार, झाबुआ। मंदसौर, नीमच, धार, झाबुआ। इसका सही उत्तर होगा मंदसौर। मुगलिया सल्तनत का एक चश्मो चिराग शहजादा फिरोज शाह था, जो मुगल शहजादे जफरुद्दीन का बेटा और बहादुर शाह प्रथम का वंशज था। अगला सवाल देखते हैं, मध्य प्रदेश में औलिकर वंश का संस्थापक कौन था? मध्य प्रदेश में औलिकर वंश का संस्थापक, इसके ऑप्शन है बंधुवर्मन, नरवर्मन, कृष्णराज, यशोवर्मन। इसका सही उत्तर होगा नरवर्मन। प्राचीन दशपुर वर्तमान मंदसौर में औलिकर वंश की स्थापना हुई। जयवर्मन, सिंहवर्मन, नरवर्मन, यशोवर्मन इस वंश के प्रमुख शासक थे। अगला सवाल हम देखते हैं, निम्न में से असत्य युग्म बताइए। अशरफी महल मांडू में, बांधवगढ़ दुर्ग उमरिया में, गुजरी महल ग्वालियर में, जहाज महल चंदेरी में। इसका सही उत्तर होगा जहाज महल चंदेरी, क्योंकि जहाज महल तो है मांडू में, जिसका निर्माण कराया था गयासुद्दीन खिलजी के समय में। अगला सवाल हम देखते हैं, मध्य प्रदेश उत्सव कहाँ होता है? ऑप्शन है दिल्ली, भोपाल, इंदौर, इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर होगा दिल्ली। मध्य प्रदेश उत्सव दिल्ली में होता है। अगला सवाल, मेरी संसद यात्रा किसकी रचना है? मेरी संसद यात्रा किसकी रचना है? इसके ऑप्शन है कमलनाथ, ओम बिरला, अटल बिहारी वाजपेयी जी, सुमित्रा महाजन। इसका सही उत्तर होगा अटल बिहारी वाजपेयी। पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी जी को 2015 में देश का सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न प्रदान किया गया था और ये ग्वालियर में जन्मे थे। अगला सवाल, ओरछा शहर की स्थापना किसके द्वारा की गई? ओरछा शहर की स्थापना, इसके ऑप्शन हैं नरवर्मन, वीर सिंह बुंदेला, राजा रुद्र प्रताप, इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर होगा राजा रुद्र प्रताप। बेतवा नदी के तट पर बसे ऐतिहासिक शहर ओरछा की स्थापना 16वीं शताब्दी में बुंदेला राजपूत प्रमुख रुद्र प्रताप ने की। अगला सवाल, देश की सबसे छोटी मस्जिद ढाई सीढ़ी मस्जिद कहाँ स्थित है? इसके ऑप्शन है खरगोन, भोपाल, सागर, धार। इसका सही उत्तर होगा भोपाल। देश की सबसे छोटी मस्जिद ढाई सीढ़ी मस्जिद भोपाल में स्थित है।
इसके अलावा एशिया की सबसे छोटी मस्जिद भी इसे कहा जाता है। ये मस्जिद नवाब दोस्त मोहम्मद खान द्वारा 1716 में बनवाई गई थी। राज्य जनसंख्या नियंत्रण दिवस कब मनाया जाता है? इसके ऑप्शन है 11 मई, 11 जून, 5 अक्टूबर, 15 नवंबर। इसका सही उत्तर होगा 11 मई। राज्य जनसंख्या नियंत्रण दिवस 11 मई। यदि राष्ट्रीय जनसंख्या दिवस पूछा जाए तो वो होता है 11 जुलाई को, 25 सितंबर को लोक सेवा प्रदाय दिवस, 5 अक्टूबर बेटी बचाओ दिवस, 15 अक्टूबर जनजातीय गौरव दिवस। अगला सवाल हम देखते हैं, प्रदेश का पहला तितली पार्क कहाँ स्थित है? प्रदेश का पहला तितली पार्क कहाँ स्थित है? इसके ऑप्शन हैं रायसेन, इंदौर, भोपाल, ग्वालियर। इसका सही उत्तर होगा रायसेन। मध्य प्रदेश का प्रथम तितली पार्क गोपालपुर रायसेन में है, जबकि द्वितीय तितली पार्क रालामंडर इंदौर में स्थापित किया जाएगा। भारत के पहले तितली उद्यान को बनेरघट्टा राष्ट्रीय उद्यान, जो कि कर्नाटक में है, वहां विकसित किया गया है। तो साथियों, आज के वीडियो में बस इतना ही। ये था Test 5। हम मिलेंगे आपसे अगले टेस्ट के साथ। आप पुराने टेस्ट भी लगा सकते हैं। तब तक के लिए आप स्वस्थ रहें, पढ़ते रहें।